राधे राधे दोस्तों, जय श्री कृष्णा। मेरे चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम तीन नंबर कान्हा जी की ड्रेस बनाएँगे। तो ये हमारे तीन नंबर कान्हा जी की चोली है। ये मैंने अपने चैनल पर पहले भी बताई हुई है कि किस तरह से बनेगी, तो आप वहाँ देखकर बना लीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो देखिए चोली हमने बना ली है। तो हम यहाँ थ्री की चैन में इसे ले जाकर जो तीन चैन बनाई थी हमने शुरू में, स्लिप स्टिच से इसे ज्वाइन कर देंगे। तीन चैन बनाएँगे और मैंने अपना नाइन नंबर का क्रोशिया लिया है, नौ नंबर का। तीन चैन बनाई है। तीन चैन बनाकर मैं इसी में ही डबल क्रोशिया कर दूंगी। तो हमने डबल क्रोशिया कर दिया। फिर नेक्स्ट में करेंगे, तो नेक्स्ट में हमें एक करना है, फिर नेक्स्ट में करेंगे। तो मेरे पास इस चोली में ट्वेंटी डबल क्रोशिया हैं, फाइव फाइव मेरे फ्रंट में है, टेन और टेन मेरे बैक में है। ऐसे ही कंप्लीट कर लेना है। एक में डबल क्रोशिया और एक में मुझे एक करना है, तो ऐसे ही मैं इसे पूरा कर लूँगी। अपना कंप्लीट कर लिया है। मैं इसे यहाँ थर्ड चैन में यहाँ स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर दूँगी। चैन बनाने के बाद नेक्स्ट चैन में मैंने दो डबल क्रोशिया किए, दो, फिर नेक्स्ट में एक किया, फिर एक किया और अब हम दो करेंगे। तो अब हमें हर, पहले हमने सेकंड चैन पर दो किए थे, अब हमें थर्ड चैन पर दो करने हैं। पहले मैंने एक किया, एक तीन की चैन, फिर दो किए, फिर एक चैन में एक, एक चैन में एक, फिर एक चैन में दो किए। तो ये राउंड मैं ऐसे ही कंप्लीट कर लूँगी। तो ये वाला राउंड सेकंड राउंड में ऐसे ही कर लूँगी। हर थर्ड चैन में हमें दो डबल क्रोशिए कर लेने हैं ऐसे। तो देखिए हमारा राउंड कंप्लीट हो गया है सेकंड। अब हमारे यहाँ भी एक आया है और हमने यहाँ शुरू में भी एक किया था। तो अब हम यहाँ थर्ड चैन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे, फिर तीन चैन, तीन चैन करने के बाद फिर हम नेक्स्ट चैन में एक करेंगे। पहले हमने थर्ड चैन में दो किए थे, अब हम फोर्थ चैन में करेंगे। तो ए इसमें एक किया, यहाँ एक किया, अब हम इसमें दो किए हमने, पहले एक किया, फिर एक, फिर दो, फिर हम एक करेंगे, फिर नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट में एक, फिर नेक्स्ट में दो करेंगे। तो अब हम फोर्थ चैन पर दो करेंगे। पहले हमने थर्ड पर किया था। देखिए, पहले हमने एक चैन की, फिर हमने एक डबल क्रोशिया, फिर हमने यहाँ थर्ड पर ही कर दिया था। थर्ड चैन पे ही दो किए थे, क्योंकि हम इधर आएँगे तो इधर हमारे एक क्रोशिया और आ जाएगा डबल क्रोशिया, तो हमारा यह फोर्थ पर हो जाएगा। तो अब मैंने एक दो तीन, तीन चैन पर एक एक डबल क्रोशिया किया है और मैंने फोर्थ चैन पर दो किए हैं। तो मैं अब इस राउंड को ऐसे ही कंप्लीट कर लूँगी, हर फोर्थ चैन पर दो डबल क्रोशिया कर लूँगी। तो देखिए हमारा ये राउंड कंप्लीट हो गया है। तो देखिए एक हमारा यहाँ आया है लास्ट में और दो हमने शुरू में किए थे, तो ऐसे ही हमारा एक दो तीन, तीन डबल क्रोशिया हो गए हैं और हमने फोर्थ में फिर दो हो गए हमारे। तो मैं यहाँ थर्ड चैन में इसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर दूँगी। तो ये हमारा थर्ड राउंड है, पूरा कंप्लीट हो गया है। अब मैं फिर तीन चैन लूँगी। तो शुरू में हमने तीन किए, क्योंकि एक हमारा यहाँ लास्ट में आ जाएगा डबल क्रोशिया, तो हमारे पास चार हो जाएंगे। तो मैंने एक दो तीन किए और फिर थर्ड रो में यहाँ शुरू में दो किए हैं। अब मैं फोर्थ रो में करूँगी, एक में एक किया, फिर इसमें एक किया, नेक्स्ट में, फिर नेक्स्ट में एक किया। तो हमारे पास हमने एक दो तीन, तीन में एक किया, फिर फोर्थ में, और अब हम फिफ्थ चैन में दो करेंगे। तो पहले हमने चार चैन में एक एक डबल क्रोशिया किया है, फिर पांचवी चैन में दो किए हैं। तो ऐसे ही हमें राउंड कंप्लीट कर लेना है। जो हमने अपना थर्ड राउंड बनाया था उसमें हमने एक दो तीन, तीन में किए थे, फोर्थ में दो किए थे। इसमें हम एक दो तीन चार, चार में सिंगल करेंगे, एक एक डबल क्रोशिया, और यहाँ फिफ्थ चैन में दो कर लेंगे। तो ये राउंड मैं ऐसे ही कंप्लीट कर लूँगी। हमारा फोर्थ राउंड कंप्लीट हो गया है। अब हमारे पास ये लास्ट में एक डबल क्रोशिया और शुरू में हमारे तीन थे। फिर मैं थर्ड चैन में इसे स्लिप स्टिच से यहाँ ज्वाइन कर दूँगी। तो देखिए अब हम इसे वाइट कलर से, वाइट कलर यहाँ ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच करके थर्ड चैन में, इस वाली चैन में ले जाकर इसे स्लिप स्टिच से यहाँ ज्वाइन कर देंगे। पिंक को भी कट नहीं करेंगे हम। तो वाइट कलर अब हम एक दो तीन चार और पाँच, पाँच हमने चैन की, एक एक चैन हमने सिंगल क्रोशिया लगेगा हमारा और चार चैन की। अब हम देखिए तो अब हम एक दो तीन, तीन चैन स्किप कर कर यहाँ हम चौथी चैन में इसे सिंगल क्रोशिया कर देंगे।
तो फोर्थ चैन में हमें सिंगल क्रोशिया से जॉइंट करना है इसे। चार चैन बनाकर पाँच, एक, दो, तीन, चार चार चैन बनाई। फिर हम ऐसे ही एक, दो, तीन तीन चैन स्किप करने के बाद फोर्थ चैन में फिर सिंगल क्रोशिया कर देंगे। फिर चार चैन, एक, दो, तीन, चार चार चैन बनाकर फिर एक, दो, तीन तीन चैन स्किप कर कर फोर्थ चैन में हम फिर सिंगल क्रोशिया कर देंगे। तो ये राउंड मैं अपना ऐसे ही कंप्लीट कर लूँगी। तो देखिए हमने अपना राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ इसके शुरू की चैन में ही सिंगल क्रोशिया कर देंगे। स्लिप स्टिच से इसे यहाँ ज्वाइन कर देंगे। देखिए इसे ज्वाइन करने के बाद अब हम इस चैन में इसे लाकर स्लिप स्टिच कर देंगे चैन में यहाँ। अब हम तीन चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, तीन चैन बनाई और इसी के अंदर फिर हम दो डबल क्रोशिया और करेंगे। तो तीन डबल क्रोशिया हो गए, एक हमारी तीन की चैन, एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशिया, फिर दो चैन ली, एक और दो, दो चैन लेकर फिर इसी के अंदर हमें फिर तीन डबल क्रोशिया करने हैं, दो, तीन। तो देखिए हमने छह डबल क्रोशिया बना लिए हैं और बीच में दो चैन ली हैं। तीन डबल क्रोशिया इधर बनाए, फिर दो चैन, फिर तीन डबल क्रोशिया। अब हमें दो चैन लेनी है, एक और दो। दो चैन लेने के बाद हमें अब ये चैन तो स्किप करनी है, ये जो हमने फोर्थ चैन बनाई थी ये हमें स्किप कर कर इस वाले में बनाना है। फिर ऐसे ही फिर हमें ऐसे ही तीन डबल क्रोशिए, फिर दो चैन, फिर तीन डबल क्रोशिए। तो छः बन गए, ये रहे सिक्स बन गए हमारे पास, ये रहे। फिर हम दो चैन लेंगे, दो चैन लेकर और ये वाली चैन एक स्किप कर देंगे। एक में तो हमें ये बनाना है सिक्स डबल क्रोशिया और एक हमें स्किप करनी है। तो देखिए अब हम अपने राउंड के लास्ट में आ गए हैं, ये हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हम ये जो हमने शुरू में तीन चैन बनाई थी डबल क्रोशिया, तो इसकी थर्ड चैन में जाकर हम इसे स्लिप स्टिच से यहाँ ज्वाइन कर देंगे। ज्वाइन करने के बाद इसी के अंदर फिर हमें एक सिंगल क्रोशिया बना देंगे। अब देखिए अब हम एक के ऊपर तो हमने यहाँ सिंगल क्रोशिया बना दिया। अब ये जो दूसरा सेकंड डबल क्रोशिया हमारे पास, इसे हम स्किप कर कर इस थर्ड वाले पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस पर हम यहाँ डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर इसके अंदर बनाना है हमें जो हमने दो चैन ली थी, दो डबल क्रोशिया, एक, दो दो डबल क्रोशिया बनाए इसके अंदर, फिर तीन चैन लेंगे, एक, दो, तीन तीन चैन ली, तीन चैन लेकर इसी के अंदर फिर दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इसी के अंदर फिर हमने दो डबल क्रोशिया बनाए, तीन चैन लेकर। तो ये फिर ये जो हमने ये वाला डबल क्रोशिया बनाया है, इसके ऊपर बनाएँगे, फिर हम इस सेकंड वाले को स्किप करेंगे, फिर हम इस पर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। तो अब हम ये इस वाले पर डबल क्रोशिया बनाएँगे, नेक्स्ट पर डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बना देंगे। फिर एक हम स्किप करेंगे बीच वाला डबल क्रोशिया, ये वाला स्किप कर कर सेकंड वाले पर सिंगल क्रोशिया बना देंगे। तो ये ऐसे आएगा डिजाइन। फिर हम तीन चैन बनाएँगे, तीन ही चैन हमने यहाँ ली थी अंदर, तीन चैन हम यहाँ बनाएँगे। तीन चैन बनाई, तीन चैन बनाकर अब हम ऐसे ही शुरू वाले डबल क्रोशिए पर सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर ये सेकंड वाला डबल क्रोशिया स्किप करेंगे, फिर इस वाले पर डबल क्रोशिया बनाएँगे। तो इस पर सिंगल क्रोशिया, फिर नेक्स्ट एक स्किप कर कर सेकंड ये जो थर्ड वाला डबल क्रोशिया है इधर, इस पर हम डबल क्रोशिया बनाएँगे। इसके अंदर हम चैन जो बनाई थी दो, इसके अंदर दो डबल क्रोशिया, तीन चैन, फिर दो डबल क्रोशिया बनाएँगे। डबल क्रोशिया बनाए इसके अंदर हमने, फिर हम इसके ऊपर बनाएँगे। ये जो हमारा डबल क्रोशिया है इसी के ऊपर, ये पहला जो हमारा डबल क्रोशिया था इसी के ऊपर हमने डबल क्रोशिया बनाया। सेकंड वाले को हम स्किप करेंगे और थर्ड वाले पर हम सिंगल क्रोशिया बनाएँगे और फिर हम तीन चैन लेंगे यहाँ बीच में। तो मैं ऐसे ही इस राउंड को कंप्लीट कर लूँगी। तो देखिए हमने ये अपना राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ जो सिंगल क्रोशिया बनाया था, तीन चैन हमने बना लिए, जो सिंगल क्रोशिया बनाया था हमने शुरू में ही ले जाकर स्लिप स्टिच कर देंगे इसे। तो देखिए अब स्लिप स्टिच करने के बाद इसी के अंदर फिर हम सिंगल क्रोशिया बना देंगे यहीं। तो हमने सिंगल क्रोशिया बना दिया। सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद इस पे नहीं बनाएँगे डबल क्रोशिया, ना इस, इसे भी स्किप करेंगे और इसे भी, दो डबल क्रोशिया हम स्किप करेंगे और ये जो हमारा थर्ड वाला है इस पर हम डबल क्रोशिया बना देंगे। पास ये वाला, तो इसके ऊपर हमने डबल क्रोशिया बना दिया, फिर एक चैन ली, फिर इस चैन के अंदर हमें पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं। एक बनाया, फिर एक चैन ली, फिर दूसरा बनाया, फिर एक चैन ली, फिर तीसरा बनाया, फिर एक चैन ली, फिर चौथा बनाया, फिर एक चैन ली, फिर मैंने पांचवा बनाया। तो मैंने इसके अंदर पांच डबल क्रोशिए देखिए फाइव बना लिए हैं। तो देखिए ये रहा, ये मैंने इस डबल क्रोशिया के ऊपर बनाया था एक, फिर एक चैन ली, फिर एक डबल क्रोशिया, फिर एक चैन, एक डबल क्रोशिया। तो one two three four five, five मैंने चैन के अंदर बनाए हैं, एक मैंने इस डबल क्रोशिया के ऊपर बनाया है। अब ये शुरू वाला डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर भी हमें पहले एक चैन लेनी है, फिर इसी के ऊपर एक डबल क्रोशिया और बनाना है। तो ये हमारे पास सेवन, सात डबल क्रोशिया आ गए हैं। एक हमारा इधर आ गया है, ये वाला इधर, और एक हमारा इधर आ गया है, और पांच हमारे बीच में आ गए हैं। अभी जो लास्ट वाला है, ये लास्ट वाला जो सिंगल क्रोशिया है, इसके ऊपर हम सिंगल क्रोशिया कर देंगे ऐसे। फिर तीन चैन, एक दो तीन, तीन चैन लेकर फिर इसी के ऊपर, इस सिंगल क्रोशिया के ऊपर फिर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सिंगल क्रोशिया के ऊपर हमें सिंगल क्रोशिया ही बनाना है। फिर हम अब ये लास्ट दो, दो डबल क्रोशिया स्किप करेंगे, ये और ये दो डबल क्रोशिया स्किप करने के बाद फिर हम ये थर्ड वाला जो है लास्ट वाला, इस पर डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर एक चैन लेंगे, फिर इसी के, इस चैन के अंदर जो हमने तीन चैन बनाई थी, इसी के अंदर हमें पांच डबल क्रोशिया बनाने हैं और सबके बीच में एक चैन लेनी है। फिर इस चैन में हमारे पास फाइव हो गए हैं, one two three four five. अब हमें फिर एक चैन लेनी है, लास्ट में एक चैन लेकर और इस डबल क्रोशिया के ऊपर जो ये शुरू का डबल क्रोशिया है इसके ऊपर हमें डबल क्रोशिया ही बना लेना है। तो हमारे पास ये सेवन, सात डबल क्रोशिया आ गए हैं और सिंगल क्रोशिया के ऊपर मैं सिंगल क्रोशिया करूँगी यहाँ, फिर तीन चैन के ऊपर तीन चैन बनानी है। तो ऐसे ही करके मैं इस राउंड को कंप्लीट कर लूँगी। लास्ट में आ गए हैं जो ये सिंगल क्रोशिया बनाते आ रहे हैं ये वाला, तो इसमें हम स्लिप स्टिच से इसे ज्वाइन कर देंगे और हम इसे वाइट वूल को अपनी सफ़ेद वाली से ऊन को यहीं कट कर देंगे। इसका वर्क हमारा कंप्लीट हो गया है। ये पिंक कलर तो मैंने कट नहीं किया था, तो हमने ये जो एक डबल क्रोशिया के ऊपर बनाया था, तो हमने एक ये जो लास्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर डबल क्रोशिया बनाया था ये वाला, और इसके यहाँ बीच में जो एक चैन बनाई थी ये, तो इसमें ले जाकर हम इसे पिंक कलर को अपने को ज्वाइन कर देंगे। ऐसे ज्वाइन करने के बाद तीन चैन बनाएंगे, एक दो, एक हमने पहली बना ली थी, तीन, तीन चैन बन गई। अब देखिए तो इसी में मुझे दो डबल क्रोशिया और बनाने हैं, एक दो। तो हमारे पास तीन डबल क्रोशिया हो गए हैं। एक हमने तीन की चैन और एक दो हमने डबल क्रोशिया बनाए। अब हम ये जो हमने एक चैन ली थी नेक्स्ट, इसमें बनाएँगे तीन डबल क्रोशिए। तो ये जो हमने एक एक चैन ली थी तो इन्हीं इन्हीं में हमें अब तीन तीन डबल क्रोशिए बना लेने हैं। तो ये वाला राउंड हमें ऐसी करना है इसमें, जो हमने एक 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 चैन ली थी, एक एक चैन हर डबल क्रोशिए के बीच में तो उसमें हमें तीन तीन डबल क्रोशिए बना लेने हैं। तो हमारे तीन बार बन गए। फिर अब हम इसमें बनाएँगे एक और एक इसमें और एक इसमें। तो हमारे पास छः छः चैन में हमने तीन तीन डबल क्रोशिए बनाए हैं। तो देखिए हमारे पास ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, बीच में ही छः चैन आई थी। छः छः चैनों के ऊपर ही मैंने तीन तीन डबल क्रोशिए बना लिए हैं। अब ये जो हमने बीच में चैन ली थी तीन तीन, ये जो हमने चैन ली थी ये, अब देखिए इसमें हमें पफ बनाना है। ऐसे लेकर ये सारी चैन एक साथ ले लेंगे हम, ऐसे धागा लेकर इसमें चार बार, एक, दो, तीन और चार, चार बार धागा लेकर मुझे इसमें पफ बनाना है। ये सारी चैन एक साथ ले लेनी है और ये सारे मुझे एक साथ निकाल देने हैं ऐसे। फिर इसमें स्लिप स्टिच कर दूंगी तो ये हमारा पफ बन जाएगा ऐसे। अब देखिए अब नेक्स्ट में बनाएंगे। जो हमने चैन बनाई थी ये रही, डबल क्रोशिया के बीच में चैन बनाई थी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः के अंदर ही हमें तीन तीन डबल क्रोशिया बना लेने हैं इसी की तरह। तो मैं ऐसे ही यहाँ तीन तीन डबल क्रोशिया बना लूँगी। तो देखिए हमने सिक्स चैन में जो हमने एक एक चैन ली थी उनमें मैंने तीन तीन करके डबल क्रोशिया बना लिए हैं। तो अब यहाँ जाइए बीच में, तो ये जो मैंने चैन बनाई थी बीच में, अब इनमें पफ बनाना है। ऐसे ही ले जाकर क्रोशिया नीचे को ऐसे तीन बार चार बार धागा लेंगे, एक बार, दो बार, मैंने चार बार धागा लेकर ये पफ बना लिया है। और मैं इसमें भी ऐसे ही डबल क्रोशिया बना लूँगी, फिर यहाँ पफ बना लूँगी। तो ऐसे ही करके मैं इस राउंड को अपने को कंप्लीट कर लूँगी। फ्रेंड्स हमारी प्यारी सी ड्रेस बनकर रेडी है तीन नंबर कान्हा जी की। मैंने ये अपना वर्क कंप्लीट कर लिया है, ये वाला पिंक, और मैंने यहाँ लास्ट में लाकर इस वाले जो ये हमारा शुरू का वो था डबल क्रोशिया, इससे हमने स्लिप स्टिच से इसे ज्वाइन कर दिया है। आप इसे अपने कान्हा जी के लिए ज़रूर बनाइए। मैंने ये पिंक और वाइट दो कलर में बनाई है, आप किसी भी टू कलर में इसे बना सकते हैं। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ कमेंट करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.